Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 21 अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में, साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में किसने Sir Syed Ahmad Khan Reason Religion and Nation book लिखी है दोस्तों? तो इसका नाम है सैफ़ी किदवई। सैफ़ी किदवई जी ने Sir Syed Ahmad Khan Reason Religion and Nation book लिखी है दोस्तों। सर सैयद अहमद खान अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के फाउंडर थे और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के हाल ही में हंड्रेड एनिवर्सरी पूरी हुई है, तो इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस कंट्री के क्रिकेटर जेम्स पैटिंसन ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट लिया है? तो इसका आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में क्रिकेटर जेम्स पैटिंसन ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लिया है दोस्तों। बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो इसे प्यासी देश की भूमि बोला जाता है। इसकी कैपिटल है कैनबरा, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, प्राइम मिनिस्टर हैं Scott Morrison. Great Barrier Reef Australia में है। ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी नदी मार्ले डार्लिंग नदी है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच टू प्लस टू डायलॉग हुआ है, जिसमें डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर भाग लेते हैं। कलगुर्री और गुलकर्डी गोल्ड माइन ऑस्ट्रेलिया में है। ओलंपिक 2032 ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज हैं, उसे देख लेते हैं, जैसे कि ओशन इंडेक्स, ये नेवल एक्सरसाइज है। ऑस्ट्रा हिंद आर्मी के बीच होती है। पिच ब्लैक ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है दोस्तों। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में किस कंट्री में कोविड नाइन्टीन डेल्टा वेरिएंट ए वाई फोर पॉइंट टू का फर्स्ट केस सामने आया है? तो इसका आंसर है इजराइल। इजराइल में कोविड नाइन्टीन डेल्टा वेरिएंट ए वाई फोर पॉइंट टू का फर्स्ट केस सामने आया है दोस्तों। बात करें इजराइल की तो इसकी कैपिटल है जेरूसलम, प्रेसिडेंट है इसाक हेजरोग, प्राइम मिनिस्टर हैं नेफ्ताली बेनेट। इजराइल ने तीन साल तक के बच्चों के लिए एंटीबॉडी टेस्टिंग शुरू की है। इजराइल मास्क फ्री बनने वाली पहली कंट्री बनी थी दोस्तों। हाल ही में चर्चे में रहा पेगासस वायरस इजराइल के एनएसओ कंपनी द्वारा बनाया गया है और चर्चे में रहा अल अक्सा मॉस्क इजराइल में है, इसे भी आपको याद रखना है। इजराइल की एक गली का नाम रविंद्रनाथ टैगोर के नाम में भी हाल ही में रखा गया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं इजराइल के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका आंसर है Sahdev Yadav. Sahdev Yadav Indian weight lifting federation के न्यू चेयरमैन बने हैं।
इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। बात करें एशियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन की तो इसका हेडक्वार्टर है तेहरान और इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर है बुडापेस्ट। नेक्स्ट, हाल ही में इंडिया के 52 इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर है गोवा। गोवा में इंडिया का 52 इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया जाएगा दोस्तों। बात करें गोवा की तो इसकी कैपिटल है पानाजी, जो कि मांडवी नदी के किनारे बसी है। चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत, गवर्नर हैं पी एस श्रीधर पिल्लई। इंडिया का सबसे छोटा स्टेट एरिया वाइज गोवा है, पर जीडीपी पर कैपिटा के मामले में इस गोवा फर्स्ट है। गोवा ने इंडिया ने गोवा को 1961 में पोर्टुगीज से आज़ाद कराया था और 19 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है, जबकि गोवा इस्टेब्लिशमेंट डे 30 मई को मनाया जाता है। तो ये दोनों फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देश का पहला रेबीज़ मुक्त राज्य गोवा बना है। पानी बचाओ योजना गोवा गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मोलेम नेशनल पार्क गोवा में है। जीआई टैग जो मिले हैं गोवा को वो है मोयारा केला और हरमल मिर्च। देश का पहला सैंड ड्यून पार्क गोवा में स्थापित किया गया है और हाल ही में नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी की आधारशिला गोवा में रखी गई है। अभी हाल ही में रिपोर्ट के अनुसार अपराध को पता लगाने में गोवा स्टेट फर्स्ट है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं गोवा के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में किसने ऊबर कप जीता है? तो इसका आंसर है चाइना। चाइना ने हाल ही में ऊबर कप जीता है दोस्तों। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि इंडोनेशिया ने थॉमस कप जीता है। ऊबर कप और थॉमस कप दोनों ही बैडमिंटन से रिलेटेड हैं, इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में actually I met them a memoir book किसने लिखी है? तो इसका आंसर है गुलजार। गुलजार ने actually I met them a memoir book लिखी है दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में आरबीआई ने किस पेमेंट बैंक पर एक करोड़ के फाइन लगाया है? तो इसका आंसर है Paytm payment bank. Paytm payment bank पर आरबीआई ने फाइन लगाया है दोस्तों। बात करें आरबीआई की तो इसकी फुल फॉर्म बनती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 में। 1 जनवरी 1949 में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर हैं सर ऑसबॉर्न स्मिथ। आरबीआई के फर्स्ट इंडियन गवर्नर हैं सी डी देशमुख। आरबीआई के प्रेजेंट गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं।
Inflation expectation of survey report RBI द्वारा प्रस्तुत की जाती है, इसे आपको याद रखना है। अब बात करें पेमेंट पेटीएम की बैंक की, तो इसको फाउंड किया गया था 2015 को। फाउंडर हैं इसके विजय शेखर शर्मा, हेडक्वार्टर है नोएडा, इंडिया। नेक्स्ट, हाल ही में क्रॉप बर्निंग में वर्ल्ड में फर्स्ट कौन है? तो इसका आंसर है इंडिया। इंडिया क्रॉप बर्निंग में वर्ल्ड में फर्स्ट है दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश के first test captain Bandula Warnapura की डेथ हुई है? तो इसका आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका में first test captain Bandula Warnapura की डेथ हुई है दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने प्रशा प्रशासन गांव के संग अभियान शुरू किया है? तो इसका आंसर है राजस्थान। राजस्थान में प्रशासन गांव के संग अभियान शुरू किया गया है दोस्तों। ये गवर्नमेंट की स्कीम गांव तक पहुंचाने के लिए ये लॉन्च की गई है। बात करें राजस्थान की तो इसकी कैपिटल है जयपुर, जो कि पिंक सिटी के नाम से फेमस है। चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत, गवर्नर हैं कलराज मिश्र। जयपुर के अमोरगढ़ फोर्ट को महाराजा सवाई जय सिंह सेकंड ने बनवाया था। ये हमेशा चर्चे में रहता है दोस्तों। जूनागढ़ फोर्ट बीकानेर राजस्थान में है। चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना राजस्थान की है। राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला पहला स्टेट रा, राजस्थान है। बायोफ्यूल पॉलिसी लाने वाला पहला स्टेट भी राजस्थान है। सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांभर झील राजस्थान में है। स्टैचू ऑफ पीस पाली में बनाई गई। अवनी लखेरा को राजस्थान सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। Avani Lekhara para Olympic shooter हैं और ये जयपुर राजस्थान से बिलोंग करती हैं। इंडिया का first Atal community innovation centre Jaipur में उद्घाटन किया गया और हाल ही में सोजत मेहंदी को जीआई टैग मिला है और ये राजस्थान में है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं राजस्थान के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में कौन फ्यूचर यही है अभियान के लिए कॉइन डीसीएक्स में शामिल हुए हैं? तो इसका आंसर है आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना फ्यूचर यही है अभियान के कोई कॉइन डीसीएस में शामिल हुए हैं। कॉइन डीसीएस एक क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कंपनी है। इसे हाल ही में अमिताभ बच्चन ब्रांड एम्बेसडर बने हैं इस कंपनी के। नेक्स्ट, हाल ही में वर्ल्ड स्टैटिकल डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है ट्वेंटी अक्टूबर। ट्वेंटी अक्टूबर को वर्ल्ड स्टैटिकल डे मनाया गया है। साथ ही दोस्तों ट्वेंटी अक्टूबर को वाल्मीकि जयंती भी मनाई जाती है।
अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश Current Affairs की। तो हाल ही में कैबिनेट ने जनजातीय गौरव कार्यक्रम कहाँ शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर है भोपाल। भोपाल में कैबिनेट ने जनजातीय गौरव कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। इसका आयोजन 15 नवंबर को किया जाएगा। बात करें भोपाल की, जिसे परमार राजा भोज ने भोजपाल के नाम से बसाया था। भोपाल स्टेट का ओरिजिनल फाउंडर दोस्त मोहम्मद खान को माना जाता है। भोपाल को झीलों की नगरी भी बोला जाता है। भोपाल पांच पहाड़ियों से घिरा है, जिनके नाम है श्यामला, कटारा, अरेरा, ईदगाह और टीटी नगर। 1972 में भोपाल को सीहोर की तहसील से अलग करके एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। एमपी के पहले सालरिच ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर भोपाल में लगाया गया है। एशिया की सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भोपाल में लगती है। तात्या टोपे स्टेडियम भोपाल में है। सोया बिस्किट बनाने का प्लांट भी भोपाल में है। और अचारपुरा इंडस्ट्रियल एरिया में टेक्सटाइल पार्क में 800 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है अभी भोपाल में ही। भोपाल में पहला मल्टी स्किल पार्क स्थापित किया जा रहा है, जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की हेल्प से बनाया जा रहा है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं भोपाल के बारे में। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों। I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर। जय हिंद।